Hello friends, welcome back to my channel. So guys, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट का रिव्यू जिसको सभी के घरों में होना चाहिए, क्योंकि आजकल की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हम कहीं ना कहीं अपनी सेहत को इग्नोर कर देते हैं। प्रॉब्लम होती है लेकिन पता नहीं होता कि क्या प्रॉब्लम हो रही है। अगर हमें पता हो कि प्रॉब्लम ये हो रही है तो हम उसका इलाज भी उसी के अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। सो गाइज, ये मैं लाई हूँ मेडिटिव ब्रांड की BP machine, जो कि बहुत ही ईजी टू यूज प्रोडक्ट है, ऑटोमेटिक है। आप खुद भी इसमें मेजर कर सकते हैं कि आपका बीपी लो हो रहा है, हाई हो रहा है। सो गाइज, उसी के हिसाब से आप अपना ट्रीटमेंट भी ले सकते हैं। ये जो BP machine है ऑटोमेटिक है, मेडिटिव ब्रांड की है and blood pressure monitor fully automatic machine है। देखिए छोटी सी मशीन है, अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूंगी, आपको पता लगेगा कि इसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, इसके क्या-क्या फंक्शंस हैं एंड कैसे इसको यूज करना है। गाइज, ये जो है USB power option है, इसके अंदर टू इयर्स की गारंटी है एंड WHO standards पे ये पूरी मैच करती है। And guys, automatic power off है, इंटेलिजेंट प्रेशर है, टू यूजर विद 99 मेमोरी है एंड एरर रिपोर्ट indicator है। कुछ भी गड़बड़ हो रही है तो उसका indicator भी है कि ठीक नहीं आ रहा है। एंड गाइज, ये जो मुझे मिली है ये काफ़ी रीजनेबल प्राइस पे मिली है। मैं वो सबके लिंक जितने भी प्लेटफॉर्म पे ये अवेलेबल है सब डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से जाके इसको बाय भी कर सकते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या मिलता है। गाइज, सबसे पहले मुझे मिलता है इसमें आर्म कफ एंड ये ऑटोमेटिक मशीन जिसमें मेजरमेंट आएगा। एंड एक मिलता है मुझे इसमें मैनुअल, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसको यूज कैसे करना है एंड इसके जो भी फंक्शंस है वो इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा।
सो गाइज, ये जो BP machine है इसमें आपको काफ़ी सारे फंक्शंस मिल जाते हैं। एयर सॉकेट है, सेटिंग बटन है, मेमोरी बटन है and USB port for power supply है, स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन है। एंड display में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे अगर मैं इसको स्टार्ट करती हूँ तो यहाँ पे सेट करने के बाद यहाँ पे जितना भी मेजरमेंट आता है तो उसका मेजरमेंट आ जाएगा। सिस्टमिक ब्लड प्रेशर एंड जो मिनिमम होता है एंड मैक्सिमम होता है, दोनों ही ब्लड प्रेशर ऊपर से नीचे तक शो हो जाएंगे। पल्स रेट आपको मिल जाएगी। देखिए, मैंने जो अभी अभी मेजरमेंट किया था अपना, बिल्कुल जस्ट अभी, तो मेरा 123, 77 एंड 79 पल्सेज आई थी। तो यहाँ पे आपको वो सब शो हो जाएगा। एंड गाइज, यहाँ पे आपको शो हो जाता है अगर बैटरी स्लो होती है या लो बैटरी होता है तो यहाँ पे सिंबल आपको दिख जाएगा। ब्लड प्रेशर का भी यहाँ पे आपको पूरा दिख जाएगा। क्लासिफिकेशन indicator है, मेमोरी सिंबल है, मेमोरी टाइम्स है एंड यहाँ पे पूरा डेट मंथ वगैरह सब वहाँ पे सेटिंग में दिख जाता है। एंड गाइज, ये है आर्म कफ। जब आप इसको सेट करेंगे तो आपको इसको जहाँ पे आप इसको सेट कर रहे हैं वो वहाँ से क्लोज आप हटा दीजिए और पूरा बॉडी का एक्यूरेट मेजरमेंट आएगा। सो आप यूज़र मेमोरी में अगर आप अपना पिछला तीन बारी का भी इसमें मेजरमेंट कितना आपने मेज़र किया था वो भी आपको इसमें दिख जाएगा। तो आप कंपेयर कर सकते हैं कि आपकी हेल्थ अच्छी हुई है या क्या मतलब आपका पूरा रूटीन चल रहा है वो भी आपको इसके मेमोरी पोर्शन से पता चल जाएगा। तो ये जो आपको है बहुत इजी टू यूज़ ऑटोमेटिक जो मशीन है आपको काफ़ी यूज़फुल रहेगी।
सो, चलिए मैं आपको इसको दिखाती हूँ। गाइज इसमें है स्टार्ट और स्टॉप का बटन, सेटिंग का, एंड पूरा इसमें आपको हार्ट बीट, आपकी पल्स और जितना भी आपका मेजरमेंट है ब्लड प्रेशर का वो यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम सारा आपको शो हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है। आर्म कफ की लीड है जो आपको यहाँ पे अटैच करनी है। जब भी आप इसको यूज़ करेंगे तभी आपको इसको अटैच करना है, नहीं तो निकाल के रख देना है। इसके संग मिले थे मुझे तीन सेल जो कि इसमें सेल ऑपरेटेड है। ये देखिए सेल ऑपरेटेड है, तो सेल मुझे इसके साथ ही मिले थे। एंड जब आपके खत्म हो जाए तो आप इसको दोबारा से चेंज कर सकते हैं। बहुत ही automatic easy to use machine है और मैनुअली भी आती है, वो थोड़ा हम लोगों के लिए समझना मुश्किल होता है। वो मरकरी से मेजरमेंट बताती है, एक्यूरेट होता है उनका, या इसका भी एक्यूरेट होता है, पाँच दस परसेंट ऊपर नीचे होता है। आर्म कफ है, इसको हमें अपनी आर्म पर सेट करना है। ये देखिए आपको कैसे सेट करना है इसको, जो आपकी आर्म है, ये जो मिड एरिया है, इससे थोड़ा सा दो उंगली छोड़ के ऊपर ही इसको अटैच करना है, आपको नीचे नहीं लाना है, तभी एक्यूरेट आएगा। ये देखिए मैंने ये अटैच कर लिया है। आप अपनी जितना भी आपको लगता है कि ठीक है उतना ही इसको टाइट कीजिएगा, जितना आपकी कैपेसिटी है। दो उंगली की जगह इसमें होनी चाहिए, बस इतना आप इसको सेट कर लीजिए। देन उसके बाद यहाँ पे जो बटन है स्टार्ट एंड स्टॉप का, तो आपको इसको स्टार्ट करना है। ये देखिए इस तरीके से ये स्टार्ट हो जाएगी एंड ऑटोमेटिकली इन्फ्लेट करने लगेगी एंड हमारा जितना भी मेजरमेंट होगा वो इसमें आ जाएगा। ये ये ऑटोमेटिकली इन्फ्लेट हो रही है और जितना भी मेरा बीपी होगा वो इसमें आ जाएगा। ये देखिए मेरा जो बीपी आया है वो 123 एंड 77 आया है, ठीक है। पल्स रेट 79 आई है, तो ठीक है ये। तो इस तरीके से बहुत इजीली आप अपना ब्लड प्रेशर चेक कर सकते हैं। ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाएगा, दो मिनट की वेट कीजिए, ये ब्लैंक हो जाएगा, सेट हो जाएगा अपने आप, ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत ईजी है। स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन है, सेटिंग है यहाँ पे और सब कुछ यहाँ पे आपको शो हो रहा है कितना आपका मेजरमेंट आया है। सेल से ऑपरेट कर सकते हैं, नहीं तो चार्जर भी आप बाय करके इसको उससे भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने कितनी ईजीली अपना बीपी जो है वो चेक कर लिया। अगर ये फैसिलिटी घर पे होती है तो आप कितना ईजीली पता लगा सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम है। तो ये जो कुछ मेन इक्विपमेंट होते हैं ये हमारे पास होने ही चाहिए। तो गाइज़ कैसे लगा आपको ये BP machine का रिव्यू? एंड बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत ही ईजी टू यूज़ है। इनके लिंक सब मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से ट्राई कर सकते हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी और यूजफुल प्रोडक्ट के रिव्यू के संग। अभी के लिए बाय बाय।